हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ बहुत ही ZABARDAST Sweet की रेसिपी, जिसको china grass या agar agar भी बोलते हैं। इसकी एक बहुत ही बेहतरीन रेसिपी हमने अपने स्टाइल से बनाई है, तो ज़रूर देखिए एंड तक। यह है china grass की यानी कि agar agar की रेसिपी। ये china grass हमने लिया है 12 ग्राम। इसके अलग अलग क्वांटिटी के पैकेट्स आपको बाज़ार में या सुपरमार्केट या आपके नियरेस्ट आपके नियरेस्ट ग्रॉसरी स्टोर में आपको मिल जाएंगे। तो ये हमने लिया है 12 ग्राम और इसको सबसे पहले अच्छी तरीके से इसको धो के लेना है। तरोली इसको धोना बहुत ही ज़रूरी है। ये कम्प्लीटली वेज है ये रेसिपी और ये जो agar agar यानी कि जो china grass होता है ये कम्प्लीटली वेज चीज़ है। तो इसको सबसे पहले हमको अच्छी तरीके से धो के लेना है और इसको हमने छन्नी में इसको स्ट्रेन करके लिया है, पानी इसका निकाल लिया है। दोस्तों अगर आपको हमारे रेसिपीज अच्छे लगते हैं, आपको पसंद आते हैं, तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर टैप करें और पूरे नोटिफिकेशंस को ऑन करें, इससे आपको हमारे नोटिफिकेशंस तुरंत मिल जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने टोटल क्वांटिटी जो दूध की है, हमने दूध को दो भाग कर दिए हैं। टोटल दूध की क्वांटिटी है 750 ml यानी कि पौना लीटर दूध लिया है। और ये पाव लीटर दूध को हमने एक पतीले में लिया है और इसमें हमको हमारा जो china grass है उसको भिगो कर रखना है। तो मतलब हमको उसको इसमें भिगोना है। ये है 250 ml milk, जिसको हमने छोटे पतीले में इसको थोड़ा सा 15 मिनट इसको भिगो कर रखा है दूध में। और दूसरी तरफ और एक बड़े पतीले में बाकी का दूध जो होता है यानी कि 500 ml जो आधा लीटर बाकी का दूध है वो हमने इसको लिया है दूसरे पतीले में। तो दोस्तों जब भी हमारे रेसिपीज़ में हमने दूध लिया है तो ये बॉइल्ड दूध ही होता है, हम बॉइल्ड करके उसको बाद में हमारे रेसिपीज़ में यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने दूध को एक बड़े पतीले में ऐड करने के बाद यहाँ पे हम इसकी बाकी की तैयारी करेंगे और एंड में उसको यहाँ पे शामिल करेंगे। तो यहाँ पे एक छोटे से बोल में हमने पहले यहाँ पे ये देखिए Jaffran है यानी कि Saffron, इसको केसर भी बोलते हैं। थोड़े से दूध में हमने इसको भी भिगा कर रखा है ताकि इसका जो एसेंस है और कलर है वो नेचुरली उसमें आ जाए। और ये जो हमारा हमने भिगो कर रखा था china grass, उसको 15 मिनट होने के बाद पतीले को हमने स्टोव पर रख दिया और इसको पकाते रहना है हमको तब तक ये, जब तक कि ये जो इसमें china grass है वो बिल्कुल ही गल नहीं जाता यानी कि पिघल नहीं जाता इस दूध में, तब तक उसको पकाना है। इसके लिए आपको तकरीबन 5-10 मिनट भी लग सकते हैं आपको, जैसे मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से वो दिखता है। और ये हमारा बड़ा पतीला जिसमें हमने दूध आधा लीटर लिया है, इसमें अब हम ऐड करेंगे 3 टेबलस्पून दूध का पाउडर यानी कि Milk powder 3 tbsp इसमें ऐड करेंगे हम। आँच इसकी भी पूरी होगी, लेकिन हमको जैसे हम दूध पाउडर ऐड करते हैं उसको हमको चलाते रहना है, घुमाते रहना है, क्योंकि इसके अंदर जो गोले नहीं बनने चाहिए, जो मिल्क सॉलिड्स बनते हैं वो नहीं होने चाहिए, इसलिए हम इसको कंटिन्यूसली घुमाते रहेंगे एक बार Milk powder add करने के बाद। तो ये हमको ज़रूर ध्यान में रखना है। इसके बाद हम यहाँ पे इसमें शक्कर डालेंगे। शक्कर हमने ऐड किया है इसमें 3 tbsp। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसको ज़्यादा या कम कर सकते हैं, लेकिन 3 tbsp परफेक्टली बैलेंस मीठा टेस्ट है। और यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे Condensed Milk यूज़ करेंगे। जो Condensed Milk हमने यहाँ पे यूज़ किया है 4 tbsp। तो दोस्तों ये हमने बहुत ही ZABARDAST लगेगा china grass जब ये आप खाएंगे इसको। तो ये हमने इस तरीके से बनाया, इसको जो ingredients यूज़ किए हैं इसमें हमने इसका टेस्ट एनहेंस करने के लिए यूज़ किए हैं। और ये जो एंड में आप खाएंगे ये Sweet बहुत ही ZABARDAST होता है और ये हेल्दी भी होता है agar agar.
यानी कि इसको china grass बोलते हैं। तो यहाँ पे हमने Condensed Milk ऐड किया है चार टेबल स्पून। एक बार ये ऐड होने के बाद इसमें हमने इलायची पाउडर भी ऐड किया है हाफ टी स्पून। इलायची पाउडर हमने इसमें फ्लेवर के लिए ऐड किया है। दोस्तों हमने जो Jaffran इसमें यूज़ किया है सैफरन, वो ऑप्शनल है बिल्कुल ही, और उसकी जगह पे आप कोई भी आर्टिफिशियल कलर भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे अब हम डालेंगे इसमें, जैसे मैंने आपको बताया था इलायची पाउडर यानी कि Cardamom powder जो हमने यूज़ किया है इसमें हाफ टी स्पून। दोस्तों जब हम शुरू में दूध गर्म कर रहे थे, जब दूध लूकवार्म गर्म होता है तभी हमने उसमें Milk पाउडर ऐड करना है और उसको ऐड करने के बाद कंटिन्यूसली चलाते रहना है, ये ज़रूर ध्यान में रखें। इलायची पाउडर ऐड करने के बाद हम इसको घुमाते रहेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। इसको इसको भी पूरी आंच पे रखेंगे ये बड़े पतीले को, और ये हमारा छोटा पतीला है, यहाँ पे मैं आपको अभी दिखाऊंगा किस तरीके से वो गल चुका है। एक बार ये गलने के बाद यहाँ पे देखिए, ये देखेंगे आप इसको बिल्कुल ही गल चुका है। ये जो china grass हमने दूध में पहले भिगोकर उसी पतीले को स्टोव पर रखा था, और वही अब हम पतीला इसमें बड़े पतीले में ट्रांसफ़र करेंगे। तो जो हमने दूध और china grass को पका लिया है, वही छोटे पतीले को अब हम बड़े पतीले को पतीले में ऐड करेंगे, जिसमें हमारी फाइनल रेसिपी तैयार होगी। तो हमने सभी चीज़ें ऐड कर दी है, ये कंप्लीट पतीला रेडी है ये। अब हम इसको पूरी आंच पे घुमाते रहेंगे। एक बार ये ऐड होने के बाद आपको कम से कम यहाँ पे पाँच से सात मिनट लगते हैं पूरी आंच पर इसको कंटिन्यूसली आपको घुमाते रहना है। और यहाँ पे हमने तीन काजू पिस्ता बादाम, तीन ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर दिए हैं, और कुछ हमने रखे हैं एंड में गार्निश करने के लिए। तो एक बार ये ड्राई फ्रूट्स भी हमने ऐड कर दिए। तो जैसे मैंने आपको बताया, हमने china grass का जो दूध का मिक्सचर इसमें ऐड करने के बाद पाँच से सात मिनट इसको कम्प्लीटली पूरी आंच पे घुमाते हुए उसको पकाना है। और ये अब हम डालेंगे इसमें Jaffran का जो थोड़े से मिल्क यानी कि दूध के साथ घोल बना लिया था हमने Jaffran का, वो हमने इसमें ऐड किया। दोस्तों हमने Jaffran इसलिए ऐड किया क्योंकि एक तो वो हेल्दी होता है, दूसरा उसका नेचुरल कलर भी आता है। तो लेकिन ये बिल्कुल ही ऑप्शन है, इसकी जगह पे आप कोई भी आर्टिफिशियल कलर यूज़ कर सकते हैं इस रेसिपी में। तो यहाँ पे एक बार ये मिक्स होने के बाद और पाँच से सात मिनट होने के बाद इसको हम नीचे उतार लेंगे और ये गरम गरम ही हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे, यानी इसको प्लेट में हमको पोर करना है। जब जब ये गर्म होता है तभी स्टोव से डायरेक्टली नीचे उतारने के बाद ही हमने प्लेट में इसको पोर करना है। और प्लेट में एक बार ऐड होने के बाद इसको कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर पे हमको ठंडा करना है, यानी कि नॉर्मली आप उसको प्लेट को वही रखकर उसको ठंडा करना है आपको। एक बार ये कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद इस पर हम ड्राई फ्रूट्स स्प्रिंकल करेंगे ऊपर से, जो हमने काजू पिस्ता बादाम को थोड़े से हमने लिए हैं उसको चॉप करके रखा है हमने। ये कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद ही हम इस पर ड्राई फ्रूट्स स्प्रिंकल करेंगे। एक बार ये रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के बाद और ड्राई फ्रूट्स स्प्रिंकल करने के बाद इसको हम फिर से फ्रिज में रखेंगे दो घंटे के लिए। तो ये हमारे दो स्टेप हैं इसको ठंडा करने के लिए। पहले हमने रूम टेम्परेचर पर इसको ठंडा किया, फिर इसको हमने प्लेट को उठाकर फ्रिज में रख दिया दो घंटे के लिए। कम्प्लीटली दो घंटे इसको ज़रूरी होते हैं और उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। तो मैं आपको दिखाऊंगा। और ये हमारी ZABARDAST बनी है रेसिपी, इसके जो पीसेस आए हैं बहुत ही परफेक्टली आए हैं। तो यहाँ पे देखिए ड्राई फ्रूट स्प्रिंकल होने के बाद और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे हमने फ्रिज से इसको निकाल लिया है, दो घंटे हो चुके हैं। अब हम इसको एंड से इसके इसको लूज़ करेंगे थोड़ा सा, ये भी देखिए। तो ये हमारा कम्प्लीटली रेडी है अब सर्व करने के लिए। तो फ्रिज में हमने दो घंटे रखे थे, वो भी हो चुके हैं। इसको ठंडा होने के बाद हम यहाँ पे फ्रिज में से निकालने के बाद इसको हम पीसीस इसके कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम इसको लूज़ करने के बाद इसको हम पीसीस करना शुरू कर देंगे। दोस्तों ये आप अपने मनचाहे आकार में भी दे सकते हैं, इसको गोल आकार भी दे सकते हैं, आप कटोरी की मदद से इसको गोल आकार से कट कर सकते हैं। दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, इसमें Jaffran डालना ऑप्शनल है ऑप्शनल है और इसको आप बिना कोई कलर के भी बना सकते हैं। सिर्फ सफ़ेद ये बन जाएगा बिना कलर के, तभी भी अच्छा लगता है ये। लेकिन अगर आपको कलर चाहिए तो आप सबसे पहला ऑप्शन चाहे तो Jaffran ट्राई कर सकते हैं, Saffron जो कि एक नेचुरल और हेल्दी होता है। नहीं तो आप आर्टिफिशियल कलर यूज़ कर सकते हैं, जो आपका पसंद का कलर है वो आप यूज़ कर सकते हैं इस रेसिपी में। इसके बाद हम इसके पीसेस निकाल लेंगे और इसको ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। ये आज हमारी रेसिपी है china grass की, जिसको agar agar भी बोलते हैं। बहुत ही ZABARDAST होती है, आप इसको गर्मी में ज़रूर बनाइए, एज अ स्नैक भी बना सकते हैं, इफ्तारी में, रमज़ान में भी बना सकते हैं ये। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। हमारे recipes चेकआउट करते रहिए, अगर आपको पसंद है तो लाइक करें और उसको अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें। और जो नए दोस्त हमारा वीडियो आज पहली बार देख रहे हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर टैप करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।